हरे कृष्णा। तो आज इस शाम में रामनवमी के अवसर पर आप सभी का स्वागत है और मैं यहाँ के वाइसराय सोसाइटी के आयोजकों का भूरी भूरी धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आज आपने हमें यहाँ पर आमंत्रित किया और भगवान की लीलाओं का वर्णन करने का अवसर प्रदान किया। भगवान श्री राम, जैसे कि माता जी ने बताया, बहुत सुंदर वर्णन किया कि हर स्थिति में, हर परिस्थिति में हम चाहे किसी भी स्थिति में क्यों ना हो, राम कितने सरल है, है ना। चाहे वो दुख की परिस्थिति हो, हाय राम, हे राम, या सामंजस्य की परिस्थिति हो, या सुख की परिस्थिति हो, राम घुल जाते हैं, सरल है, बहुत ही सरल है। कृष्ण थोड़े टेढ़े हैं, हाँ, त्रिभंग ललित। इसीलिए भगवान भी श्री राम नवमी पर जन्म लेते हैं और भगवान कृष्ण अष्टमी पर। अगर आप आठ का टेबल देखेंगे, हम्म, तो क्या होता है? आठ का दुया सोलह, सिक्स प्लस वन सेवन, कम हो गया। फिर आठ का तीन चौबीस, टू प्लस फोर सिक्स, कम कम होते जाता है, है ना। कृष्ण अष्टमी में कृष्ण की जो क्रियाएं हैं, कृष्ण की लीलाएं समझने में बहुत कठिन होती है, कब क्या करेंगे समझ में नहीं आता। लेकिन राम नवमी पर जन्म लिए हैं। नौ का टेबल देखिए आप, नौ दूना अठारह, हम्म, आठ और एक नौ, नौ तिया सत्ताईस, दो और सात नौ, नौ का चौ चार थर्टी सिक्स, हाँ, छः प्लस तीन नौ। आप पूरा टेबल ले लीजिए, आखिरी में संख्या क्या रहेगी? नौ। तो इनकी जो क्रियाएं हैं वो प्रेडिक्टेबल है, आदर्श है, उसमें कोई बदलाव नहीं आएगा। और इसीलिए राम नवमी पर जन्म लेते हैं और हमें और एक, एक संदेशा देते हैं। हम सारे जो जीवात्माएं हैं उनकी निर्मिति आठ भौतिक तत्वों से हुई है।
है ना? भूमिरापनलो वायु खम मनोबुद्धिर एवच अहंकार इति में भिन्ना प्रकृति अष्टधा। ये आठ प्रकार की प्रकृति हर एक जीवात्मा को प्राप्त हुई है। और उसमें एक और जोड़ा है, अपरिमेयम इतस्त्वमन्यम प्रकृति विद्धि में पराम जीवभूत महाबाहो येदम धार्यते जगत। और वो एक क्या है? हमारी सबकी आत्मा है। तो आठ और एक कितने हो गए? कितने हुए? नौ। सुनाई दे रहा है आप सबको पीछे? I am audible? Thank you. वही मैं जानना चाहता था कि आवाज आ रहा है नहीं। <laughs> आठ और नौ कितने हो गए? आठ और एक कितना हो गया? नौ। तो भगवान ये कह रहे हैं कि मैं नौवीं पर आया हूं, आपके पास नौ चीजें हैं, आपके जीवन में मुझे ऐड कर लो, तो क्या हो जाएगा? नौ प्लस एक दस। दस में क्या है? एक है और जीरो है। तो ये जीरो कौन है? हम है। और एक कौन है? राम है। हम्म? अगर ये एक नहीं है तो ये जीरो का क्या मायना है? चाहे आपके पास दस जीरो है लेकिन एक ही नहीं है तो क्या है? सब जीरो ही है ना। और राम क्या है? हमारे जीवन के हीरो। जब हम राम को हमारा हीरो बनाएंगे और अपने आप को जीरो रखेंगे तो क्या होगा? हम भी हीरो बनेंगे। जैसे वो बालिका ने बहुत सुंदर गाया ना कि दुनिया चले ना राम के बिना और राम चले ना हनुमान के बिना। हनुमान कौन है? हीरो है कि जीरो है? जीरो है, लेकिन राम की सेवा में हीरो बन गए। अगर हम राम के बिना हीरो बनना चाहेंगे तो क्या होता है? जीरो ही रहते हैं। और कितने भी जीरो इकट्ठा कर लीजिए वो आखिर में जीरो ही रहता है। तो ये है संदेशा रामनवमी का। तो इसीलिए हमारे आचार्यों ने, हमारे गुरुवर्गों ने हमारे लिए ये सुविधाएं करके दी है कि किसी न किसी प्रकार से उस राम जी का स्मरण करवाया जाए, ऐसे आयोजन के द्वारा, सत्संग के द्वारा, कि ये समझा जाए कि असली हीरो है कौन। नहीं तो ये बहुत ही सजग है कि हम ये मान ले कि आखिर में हीरो तो कौन है, मैं ही हूं ना।
तो इसीलिए इस कथा का, इस रामनवमी का उत्सव का आयोजन किया जाता है कि बार बार हमें ये संदेशा दे कि भगवान को हमारे जीवन में स्थान देना है। और आज की इस कथा में हम वही प्रयास करेंगे कि कैसे अलग अलग भगवान के भक्तों के द्वारा भगवान का गुणगान किया गया है और भगवान के भक्तों का अनन्य ऐसे जो गुण है उसको प्रदर्शन किया गया है। कुज्जतम राम रामेति मधुरम मधुराक्षरम आरुह्य कवितां शाखा वंदे वाल्मीकि कोकिलम। तो शुरुआत करने के पूर्व श्री वाल्मीकि ऋषि, जिन्होंने श्री रामायण का बड़ा सुंदर वर्णन किया है, भगवान श्री राम की कथाओं का, उनको हम प्रणाम करते हैं, हमारे गुरु वर्गों को, श्रील प्रभुपाद जी को और यहाँ पे उपस्थित सारे वरिष्ठ वर्गों, वरिष्ठ भक्तों को, कि भगवान हमें ये शक्ति दे और आप सबको ये प्रेरणा दे कि भगवान की कथाओं से हम और भगवान की ओर बढ़े। <clears throat> तो हमने सबने सोचा होगा कि राम कथा में आखिर होगा क्या? दशरथ से कैकेयी मांगेगी दो वरदान, भगवान राम वनवास जाएँगे, हम्म, वहां पर फिर उनके मित्र मिलेंगे, फिर सुग्रीव के साथ मित्रता होगी, फिर रावण सीता देवी को अपहरण कर लेंगे, किडनैप कर लेंगे, भगवान राम सुग्रीव के साथ मित्रता बनाएंगे और लंका पर हमला बोल देंगे, रावण को मार दिया, रामायण खत्म, है कि नहीं? और यही कथा है। ऐसे नहीं होगा कि अगले साल, ये साल अभी अरे आज रावण रावण की जगह कुंभकर्ण ने सीता का हरण कर, अपहरण कर लिया, हम्म, शूर्पणखा की जगह कोई और आ गई। कथा वही है, लेकिन जितनी बार हम सुनते हैं उतनी बार उसका रस, उसका आनंद और दुगना होता जाता है। इसीलिए एक चौपाई में लिखा गया है ये, पुनी पुनी कितने हु सुनत सुनाए, हिय की प्यास बुझत न बुझाए, सीता राम चरित अति पावन, मधुर सरस अरु अति मन भावन। पुनी पुनी कितने ही सुनत सुनाए, कितनी बार भी सुनिए वो मन को, हृदय को और आत्मा को आनंदित करती है। और हमारे पास इतनी पात्रता नहीं कि उस कथा को पूरी तरह से एक ही बार में आनंद ले ले। कंब ऋषि एक और भक्त है जिन्होंने रामायण का भी वर्णन किया है। वे कहते हैं रामायण की जो कथा है वो क्षीर सागर के समान है, दूध का सागर। और क्षमता क्या है, मेरी क्षमता क्या है? एक बिल्ली के समान। अब बिल्ली पी पी के दूध कितना पिएगी? हाँ, एक कटोरा या एक भगोना? <laughs> है? इससे ज्यादा कुछ पी सकती है क्या? नहीं। तो उसी प्रकार से ये रामायण का जो कथा है वो इतना अनंत अपार है, इतना बड़ा दूध का सागर है, एक बार में सुनकर एक बार में पीकर वो समझ में नहीं आएगा, ये उसके बार बार आनंद लेना पड़ेगा। और दूध का कभी आ, बिल्ली कभी बोर होती है क्या? अरे यार आज फिर से दूध, हम्म, जब भी दूध दिखेगा तो क्या होगा, चपट कर पड़ जाएगी, अरे अभी भी चाहिए, अभी भी चाहिए। उसी प्रकार से दूध वही है, बिल्ली की जो आतुरता है वो और वही है। उसी प्रकार से रामायण भी वही है, हमने भी वही कथा सुनी है। कई लोगों ने तो कई बार बोलते थे हाँ हमने रामायण में देखा है ये सब, लेकिन देखने में और सुनने में क्या फर्क है? हम जब रामायण सीरियल देखते हैं हम्म, तो हम उसे मूवी के समान देखते हैं। मूवी में क्या होता है, हीरो होता है, हीरोइन होती है, विलन होता है। तो हम अपने आप को भी समझते हैं मैं हीरो हूं, हम्म, कोई तो हीरोइन है और तीसरा कोई तो विलन है। और पिक्चर कितनी बार देखते हो आप? एक बार, दो बार, ज्यादा से ज्यादा कोई ऐसा बहुत ही फैनेटिक है या बहुत ही चुनिंदा व्यक्ति है तो दस बार देख लेगा। एक बार स्टोरी मालूम हो गई फिर से बोर हो जाएंगे, बार बार अगर देखेंगे तो। रामायण भी हम उसी प्रकार से देखते हैं। इसीलिए कभी-कभी सीरियल देखने में और सुनने में ये फर्क होता है। सीरियल देखने वक्त हमको भी लगता है हाँ मैं भी हीरो हूं, राम हूं, कोई सीता है कोई रावण है। लेकिन जब हम सुनते हैं, जब श्रवण करते हैं, तो हम राम और रामायण, राम और रामायण में हम अपने आप को हीरो नहीं देखते हैं, हम भक्त के भाव में रामायण कथा श्रवण करते हैं। और जितनी बार हम सुनते हैं ना, उतनी बार आपका आनंद बढ़ता है और बढ़ता है और बढ़ता है, क्योंकि हम भक्त के भाव में उसे स्वीकार कर रहे हैं। जैसे रा-, रामायण जहां पर भी होती है, हनुमान जी वहां पर उपस्थित हो जाते हैं। अभी हनुमान जी ने क्या पहली एक ही बार सुनी है क्या रामायण? हाँ नहीं, बार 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 बार। तो क्यों वो इतना आनंद ले रहे हैं? क्योंकि वो भक्त के भाव में सुन रहे हैं, जीरो के भाव में सुन रहे हैं।
तो इसीलिए आज की भी हम कथा में कोई नया ऐसा कोई आ, प्रसंग लाने वाले नहीं है आपके सामने। वही प्रसंग है रामायण का, लेकिन ये हमें इतनी शिक्षाएँ देगा कि हमारे जीवन भर उसे पालन करने में कम गिर जाएँगे। तो आज की कथा का मेरा मुख्य पात्र है श्री भरत जी। रामायण के कई पात्र हैं, जैसे हनुमान, सुग्रीव, माँ सीता, लक्ष्मण जी। लेकिन आज हम भरत जी के विषय पर चर्चा करेंगे। तो गोपियों ने एक बार भगवान कृष्ण से पूछा कि भगवान, आपको ये वंशी इतनी प्रिय क्यों है? भगवान के साथ हमेशा वंशी होती है और वह हमेशा उसे अपने ऑटो से लगाए रखते हैं। गोपियों ने पूछा कि आपको इतनी वंशी प्रिय क्यों है? तो भगवान कृष्ण ने बड़ा सुंदर उसका जवाब दिया, कहा ये बंशी है ना, हमेशा मैं उसे जिस प्रकार से बजाना चाहता हूं उसी प्रकार से वो बजती है और इसका इसमें कोई स्वार्थ नहीं है, इसीलिए ये मुझे बहुत प्रिय है। उसी प्रकार से रामायण में भरत जी की तुलना की गई है। भरत जी भगवान के उस बंशी के समान है। जिस प्रकार भगवान राम बजाना चाहते हैं, जिस प्रकार से राम उन्हें रखना चाहते हैं, उसी प्रकार से वो रहते हैं। तो ये बड़ा भाव है। दो भाव होते हैं भगवान की सेवा में। एक भाव होता है सेवक का, एक भाव होता है सेवक का, और दूसरा भाव होता है उपकरण का। उपकरण मीन्स इंस्ट्रूमेंट। अभी इंस्ट्रूमेंट मीन्स क्या? अभी ये ये इंस्ट्रूमेंट है, ये माइक है, इसको मुझे जैसे यूज करने का है वैसे मैं कर सकता हूँ। इसकी कोई अपनी चॉइस है क्या? इससे मैं अगर नीचे कर लूँ तो और नीचे रहेगा, इसे मैं बाहर कर लूँ तो बाहर रहेगा, इसे मैं निकाल लूँ निकाल लूँ तो निकल जाएगा। इसकी कोई अपनी इच्छा है नहीं। यह है उपकरण, इसकी कोई अपनी चॉइस है नहीं। सेवक क्या होता है? सेवक की अपनी चॉइस होती है, मैं किस प्रकार से सेवा करूँगा। तो आचार्य हमें समझाते हैं कि भरत जी ये राम जी के उपकरण के समान है।
जैसा भगवान उन्हें बजाना चाहे। और लक्ष्मण जी की तुलना वो सेवक के समान करते हैं। लक्ष्मण जी कहे मुझे आपके साथ वनवास आना है, आप, आप, आपने भी अगर कहा कि अयोध्या में रहो तो मैं रहूंगा नहीं, मैं आपके साथ जाऊंगा, है कि नहीं? वो से, सेवा का भाव है, सेवा करनी है। लेकिन भरत जी भी आना चाहते हैं, लेकिन राम जी ने कहा नहीं, आप राज करो। हम्म? भरत जी ने कहा मुझे आपके साथ रहना है, नहीं आप अयोध्या में रहो, वहां का सब कारोबार देखिए, राजपाट देखिए। भरत जी स्वीकार कर लेते हैं, हाँ मैं स्वीकार है। तो ये है भाव, ये है उपकरण का भाव, इंस्ट्रूमेंट। तो रामायण में तीन प्रकार की मनोवृत्तियां बताई गई है, तीन प्रकार के राज्यों का वर्णन रामायण में आता है। वो कौन से तीन राज्य है? एक है अयोध्या, दूसरा है किष्किंधा, तीसरा है लंका। और ये तीनों जो राज्य है वे तीन राज्य तीन मनोवृत्तियों को प्रदर्शित करते हैं। एक तो है लंका। लंका किस मनोवृत्ति का प्रदर्शन करता है? विकृति का प्रदर्शन करता है। यहां पर भी दो भाई है, कौन है वो? कुबेर और रावण। किष्किंधा में भी दो भाई है, वाली और सुग्रीव। और अयोध्या में भी भाई है, राम और भरत, और बाकी भी है। हम्म, तीनों स्थान पर भाई भाई है। अभी देखिए तीनों पर मनोवृत्तियां कैसे अलग-अलग है। विकृति जो लंका का प्रदर्शन करती है, लंका प्रदर्शित करती है, वहां पर विकृति का अर्थ होता है जो मेरा है वो मेरा है, और जो तेरा है वो भी मेरा है, है कि नहीं? आजकल वो बहुत दिखती है कलयुग में। मेरा तो मेरा ही है ही, लेकिन आपके पास जो भी है ना वो भी मेरा है। वो रावण था। लंका किसकी थी? कुबेर की। लेकिन किसने छीनी? भाई नहीं छीनी, रावण ने। पुष्पक किसका था? कुबेर का। किसने छीना? रावण ने। मुझे चाहिए, मेरा है। दूसरी मनोवृत्ति है प्रकृति, जो किष्किंधा द्वारा प्रदर्शित है। किष्किंधा में वाली और सुग्रीव दोनों में प्रेम है, लेकिन छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग, गलतफहमी, वाली अपने आप को अपनी जो मनोधारणा है, अपना जो ओपिनियन है, उसे ही श्रेष्ठ मानकर, उसे ही अपनाकर सुग्रीव को दूर भगा देता है। मित्र जो प्रेम है वो शत्रुता में बदल देता है। वो प्रकृति है और वो सब हमें दिखती है। छोटी छोटी बातों पर गर्मा गर्मी हो जाना, एक दूसरे से दूर चला जाना, भले कि रावण जैसी प्रवृत्ति नहीं है, लेकिन अयोध्या जैसी संस्कृति भी नहीं है कि सैक्रिफाइस करना, त्याग करना। और अयोध्या किसका प्रतिनिधि करती है, प्रदर्शन करती है? त्याग का। यहां पर क्या है, जो मेरा है वो भी तेरा है। लंका क्या है, जो तेरा है वो भी मेरा है। किष्किंधा क्या है, मेरा है तो मेरा ही है, आप यहां पर नहीं आ सकते। लेकिन अयोध्या क्या है, जो मेरा है वो भी तेरा है, या तेरा ही है। और वही हम देखते हैं, भरत कहते हैं कि मुझे राज्य नहीं करना है, आपको ही राजा बनना है। राम कहते हैं नहीं भरत, आपको राजा बनना है, आपको ये राज कारभार चलाना है। और ये है संस्कृति। और ये संस्कृति हमें प्राप्त होती है अयोध्या के आदान प्रदान से। अयोध्या के जो भी हम कैरेक्टर्स देखते हैं वो सब एक व्यक्ति के प्रति समर्पित है, भगवान के प्रति समर्पित है। प्रकृति में कभी दूर चले जाते हैं, लेकिन अगर रास्ता दिखा दिया तो सही मार्ग पर संस्कृति में आ जाते हैं। लेकिन विकृति के लिए क्या आवश्यक है? पनिशमेंट। जहां पर विकृति है वहां पर पनिशमेंट है। वहां पर भगवान श्री राम ने प्रयास किया उस विकृति को संस्कृति में बदलने का, लेकिन रावण माना नहीं, तो वहां पर सजा दी गई। तो इसी प्रकार से <clears throat> जो अयोध्या का स्थान है वो जिम्मेदारी का स्थान है। और जहां पर भी जिम्मेदारियां होती है ना, वहां पर क्या होता है? त्याग होता है। जिस व्यक्ति ने भी जिम्मेदारी ली है उसने त्याग का अनुभव करना ही है।
त्याग के बिना कोई भी ज़िम्मेदारी चलती नहीं है। माँ से पूछ लीजिए ना, अगर उसने बच्चे की ज़िम्मेदारी ली है तो उसने बिना त्याग के उसकी ज़िम्मेदारी ली है। क्या क्या त्याग नहीं किया है? कितनी अपनी खुशियों को, कितनी अपनी कंफर्ट्स को उसने त्याग किया है, तभी तो वो ज़िम्मेदारी चली है। और त्याग का दूसरा अर्थ क्या होता है? अश्रु, आँसू। जहाँ पर त्याग होता है वहाँ पर कई आँसू गिराने होते हैं, और वही हम अयोध्या में देखते हैं। और इसीलिए इतना करुणा, इतना दिल को वो छू जाता है कि हर एक व्यक्ति अपनी जिम्मेदारियों को समझता है, त्याग के लिए तैयार है और अपने आंसुओं की परवाह नहीं करता है। एक चैतन्य चरितामृत में एक बड़ा सुंदर श्लोक आता है जो प्रेम की परिभाषा समझाता है। प्रगाढ़ प्रेमेर यही स्वभाव आचार, निज दुख विघ्न आदि ना करे विचार। प्रेम का स्वभाव क्या होता है? प्रेम का स्वभाव होता है निज दुख आदि, मुझे क्या परेशानी हो रही है, मुझे क्या दुख हो रहा है, मुझे कितनी कठिनाइयाँ हो रही है, इसका मुझे कोई लेना देना है नहीं। मैं जिससे प्रेम करता हूं, जिसकी ज़िम्मेदारी मेरे पास है, उसके लिए मैं समर्पण की भावना रखता हूं। ये प्रेम का डेफिनेशन है, ये प्रेम की व्याख्या है। और ये प्रेम ओतपोत हम रामायण में देखते हैं, भरत जी के भरत जी के कैरेक्टर में हम देखते हैं, बालक बाकी सबके भी कैरेक्टर में देखते हैं, लेकिन इनके कैरेक्टर में बहुत खिल के वो सामने आता है। तो वो ना तो विकृति की है और निश्चित रूप से संस्कृति की भी नहीं। हम कहाँ गुते हुए हैं? प्रकृति में, किष्किंधा में। जैसे सुग्रीव अपने वचन को भूल जाते हैं, सुग्रीव जी वचन को भूल जाते हैं कि अरे राम जी को सेवा, राम जी को हमने वचन दिया है कि आ, लंका माँ सीता की खोज करेंगे, लेकिन वो भूल जाते हैं। लेकिन लक्ष्मण जी आते हैं, याद दिलाते हैं, फिर से वो अपना सेवा में लग जाते हैं। उसी प्रकार से है ना, हम भी सब भूल गए। गर्भ में तूने किया था वादा, तू भूल गया वो वादा, तेरी बिगड़ी नजरिया रे, बोलो राधे श्याम श्याम श्याम, सीता राम राम राम। गर्भ में तूने किया था ये वादा, भजन में करूँगा तुम्हारा, है ना। मैं तो भजन भूल गया, तेरी बदली नजरिया, तो मैं अपना भजन करवाने में व्यस्त हो गया।
तो ये प्रकृति का स्वभाव है, भूल जाना। और गुरु जब आते हैं, लक्ष्मण जी एक गुरु का रूप है, जब भक्त जीवन में आते हैं तो हमें स्मरण करवाते हैं कि हे, आपका डायरेक्शन इधर है, आप इधर जा रहे हो, इधर आइए। तो ये हमारी जो स्थिति है प्रकृति की, है ना। तो किसी भक्तों को पूछा गया, आपको किस स्वरूप में राम अच्छे लगते हैं? अयोध्या में जो भगवान श्री राम का स्वरूप है, जो मिथिला में है, जो चित्रकूट में है, अलग-अलग भगवान के अलग-अलग वहां पर भाव है। अयोध्या में आए देवताओं के कहने पर, दशरथ और कौशल्या के प्रेम के वश भगवान अयोध्या में आए। मिथिला में गए विश्वामित्र विश्वामित्र के कहने पर, चित्रकूट में गए दशरथ जी के कहने पर, है ना। वहां पर सबके कहने पर भगवान चले गए, क्योंकि वहां पर पवित्रता थी और गुरु की आज्ञा थी, देवताओं की सेवा करनी थी। लेकिन लंका में भगवान श्री राम किस लिए गए? बिना बुलाए गए। हाँ, यहां पर सबने बुलाया उन्हें, अलग अलग चित्र, अलग अलग स्थानों पर श्री राम जी को बुलाया गया, लेकिन लंका में भगवान बिना बुलाए गए। तो ये भक्त कहते हैं, मेरा हृदय भी लंका के समान है। हम्म यहाँ पर मिथिला का या अयोध्या का या चित्रकूट का जो वातावरण है वो वहां पर नहीं है, यहाँ पर लंका का ही है। तो भगवान को अपने आप आना ही पड़ेगा। हाँ? <laughs> वो खुद ही आ जाए। ये है भक्त का भाव। तो ऐसे श्री राम जी को, है ना, ऐसे लंका में स्वयं को ही आना पड़ेगा। तो दशरथ महाराज ने वरदान मांगा, कैकेयी ने भगवान दशरथ जी से वरदान मांगा, दशरथ जी ने उसे सैंक्शन कर दिया, चलो नहीं चाहते थे फिर भी देना पड़ा। दशरथ जी जो चार पुत्र थे ना, जैसे उनके <clears throat> चार सपोर्ट, लेकिन जब दशरथ जी, महाराज दशरथ इस संसार से विदा ले रहे थे, उनके पास चारों भी पुत्र नहीं थे।
बहुत ही जो वर्णन है, बहुत ही करुणामयी है कि दशरथ जी राम, लक्ष्मण, सीता को पुकार रहे हैं और उनका नाम लेते लेते अपने देह त्याग कर देते हैं। <clears throat> देह त्याग के पश्चात वशिष्ठ ऋषि, जैसे कि बताया गया था, भरत और शत्रुघ्न को अपने नाना के घर से बुला लेते हैं। भरत जी और शत्रुघ्न जी अयोध्या जब पधारते हैं तो अयोध्या का जो स्वभाव है, अयोध्या उत्सवों से सजी हुई रहती थी। वहाँ पर हर समय यज्ञों का धुआँ चारों ओर मंडरा रहा रहता था। हर समय वाद्य, गान वहाँ पर हमेशा चलते रहते थे। हमेशा विजय उत्सव मनाया जाता था। जब भरत महाराज भरत जी अयोध्या में जब पधारे तो अयोध्या वीराने के समान प्रतीत हो रही थी। अयोध्या में न दीप जल रहे थे, न लोगों की चल बिलट वहाँ पर कोई भी किसी प्रकार की, मानो कोई सांप सूंघ गया हो अयोध्या को। ऐसी अवस्था में भरत जी तो काफ़ी बिविल्डर, बड़े संभ्रमित हो गए कि आखिर हुआ क्या है ऐसे? जहाँ महाराज दशरथ जो दसों दिशा में अपनी विजय पताका लहरा रहे हैं, लहरा चुके हैं, जहाँ भगवान श्री राम स्वयं माँ सीता जो लक्ष्मी का अवतार है, वो स्वयं इस स्थान पर रहती है और यहाँ पर ये वीराने का अनुभव कैसे हो रहा है? तो बड़े ही तेज़ी से अपनी माँ के राजमहल की ओर महाराज भरत जी दौड़ते हैं और पहला सवाल जैसे ही माँ कैकेयी को देखते हैं, भरत जी पूछते हैं, ये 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 लालसा से वहाँ पर पहुँचे थे कि महाराज दशरथ का वहाँ पर दर्शन होगा। लेकिन जैसे ही वो पहुँचते हैं और पूछते हैं, माँ, पिताश्री कहाँ पर है? मैं महाराज को देखने की लालसा रखता हूँ। और कैकेयी इतने <clears throat> कठोर हृदय से भरत जी से कहती है कि बेटा, आपके पिता तो वहीं पर चल बसे जहाँ पर हर प्राणी का गंतव्य होता है।
इतनी कठोर वाणी सुनकर भरत जी को ऐसे लगा कि मानो किसी ने गरम तेल उनके कानों में डाल दिया और कठोर कि उन्हें किस प्रकार से इस संदेश को देना वो भी समझा नहीं। तो कभी-कभी ऐसे हो जाता है कि भौतिक आसक्ति किसी वस्तु से आपको इतनी कठोर बना देती है कि आप संवेदनशीलता भूल जाते हो। किसी के प्रति संवेदना क्या है, सेंसिटिविटी जैसे कहते हैं, वो भूल जाते हो। तो ये है माँ कैकेयी का उदाहरण, जो एक किसी वस्तु से, किसी चीज से इतनी आसक्त हो गई, अपनी इमेज से इतनी आसक्त हो गई कि इतनी कठोर शब्दों की, इतनी कठोर वाणी का वर्षाव अपने स्वयं पुत्र पर कर दी। और उन्होंने सुन लिया। तो अगला सवाल भरत का था, महाराज भरत का था कि भैया राम किधर है? तो मां कैकेयी ने कहा कि अरे राम, लक्ष्मण और सीता, ये तीनों को वनवास भेजा गया है। वनवास किस कारण के लिए? क्या राम ने किसी स्त्री का अपमान किया है, या किसी ब्राह्मण के धन को चुराया है, या किसी सज्जन व्यक्ति का अपमान किया है, इसी के कारण उन्हें यह सजा दी गई? तो कैकेयी ने कहा कि अरे नहीं नहीं, राम का तो जो कैरेक्टर है वो इन सारी चीजों के लिए बना नहीं है, वो तो बड़े श्रेष्ठ है। तो भरत जी तो और संभ्रमित हो गए कि अरे ये क्यों भेजे गए हैं आखिर में? तो कैकेयी ने कहा कि बेटा एक्चुअली तुम्हारे लिए ही मैंने उन्हें भेजा है। हैं? मेरे लिए? जब ये सुना कि मेरे लिए मां कैकेयी ने ही राम, लक्ष्मण और सीता को वनवास भेजा है मुझे राजा बनाने के लिए, तो उसी क्षण मानो भरत जी पर बिजली गिर गई हो। उसी क्षण वो मूर्छित होकर जमीन पर गिर गए।
और इस अवस्था में भरत जी माँ से पूछने लगे कि आप किस प्रकार की माँ हो? हालाँकि माँ जानती है कि बच्चे को क्या अच्छा लगता है और क्या बुरा लगता है है ना? सारी माओ को जानती है कि बच्चे को कब क्या देना है। चाहे बच्चा कितना भी जिद कर ले, कितना भी ना बोले, लेकिन माँ तो चाहे वो नींद में भी क्यों ना हो, वो उसे सब बताए कि अभी क्या देना है। तो कहती, किस प्रकार की माँ हो? आपने आपके बच्चों को ही नहीं समझा कि मुझे क्या पसंद है और मुझे क्या नापसंद है। एक्चुअली आप मेरी माँ हो ही नहीं, क्योंकि आप समझी नहीं कि मुझे क्या चाहिए और मुझे क्या प्रिय है और क्या अप्रिय है। तो ये सब घटना होने के पश्चात माँ कह के समझ में आती कि अरे मैंने कुछ तो बहुत बड़ी गलती कर दी है, मैंने मैंने ठीक से भरत को समझा ही नहीं। अभी भरत जी का क्या सबसे बड़ा चैलेंज है कि सबको लग रहा है अयोध्या में कि ये इस पूरे ड्रामे में, ये पूरा जो कैकेयी ने राम को वनवास भेजने का जो निर्णय लिया है, इस निर्णय में भरत जी भी शामिल है। तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी सारे अयोध्या वासियों को, यहाँ से अयोध्या वासी की क्या कल्पना, आ, क्या बात करनी, यहाँ तक कि माँ कौशल्या, वशिष्ठ ऋषि जो उनके गुरु है, वे भी ये समझ बैठे कि इस पूरे कारनामे में भरत भी शामिल है। जबकि भरत जी का कन मात्र भी उसमें कोई रुझाव नहीं था, कोई निर्णय नहीं था, लेकिन उन्हें अभी क्या सबके सामने अपनी निर्दोषता प्रस्तुत करनी है। यहां तक कि जब महाराज दशरथ का दाह संस्कार करने होने जा रहा था, तो बड़ा पुत्र होने के कारण भरत जी अग्नि देने जा रहे थे और अग्नि देने के वक्त वशिष्ठ ऋषि ने उन्हें रोका कि आप अग्नि नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि महाराज दशरथ ने अपना देह त्याग करते वक्त कहा है कि इस कैकेयी के दो वरदानों में जो मांगा है उसमें भरत भी शामिल है। और भरत को मेरी चिता जलाने में, चिता को अग्नि देने में शामिल मत करना। तो वो और एक बड़ी बिजली भरत के हृदय पर गिर गई कि पिता भी ये सोचकर चले गए कि ये सारी का, सारे कारनामे में मैं भी शामिल हूं। और शत्रुघ्न ने महाराज दशरथ के चिता को अग्नि दी। ये सब देखते हुए भरत जी का हृदय तो टूट कर बिखर चुका था, लेकिन जब उन्हें यह ज्ञात हुआ कि अभी मुझे राजा बनना है, कई प्रकार की, कई लोगों ने उनकी परीक्षा लेने का प्रयास किया। अगले दिन वशिष्ठ ऋषि ने जिस प्रकार से राजा का सत्कार किया जाता है उस प्रकार से सब कुछ अरेंजमेंट कर दिया कि भले ही बाहरी रूप से भरत ना ना बोल रहे होंगे सबको दिखाने के लिए, लेकिन अंतर मन से चाहते होंगे अरे हाँ ठीक हुआ, एटलीस्ट मेरे पीठ पीछे तो सही बात हो गई। हम्म, मैं, मैं जो चाहता था एक्सीडेंटली माँ ने तो मांग लिया, चलो कोई बात। कभी-कभी होता है ना, हाँ, कि बाहरी रूप से दिखाने के लिए हम बोलते हैं अरे नहीं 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 प्रभु जी बस आप ही रखिए, लेकिन मन में तो हम इच्छा करते हैं अरे वो मुझे मिल जाए तो अच्छा होगा, है कि नहीं। तो ये चेक करने के लिए वशिष्ठ ऋषि ने बड़े बाजे नगारे के साथ जिस प्रकार से राजा को उठाया जाता है, राजा का सत्कार किया जाता है, उस प्रकार से सब नगारे, सुत, मागध सारे लोगों को राजा की स्तुति में, भरत की स्तुति में भेज दिया। ये टेस्ट करने के लिए कि सही में भरत इसके फेवर में है या नहीं। तो जैसे ही भरत ने इस दृश्य को देखा तो तुरंत ही कहा, बंद करो ये सब, ये आखिर हो क्या रहा है। और विश-, वशिष्ठ ऋषि से उन्होंने एक चैस्टाइजिंग, एक, एक उस टोन में कहा कि ये एक वस्तु दूसरे वस्तु का स्वामी नहीं बन सकती। क्या ये वस्तु इस वस्तु का स्वामी नहीं बन सकती? उसी प्रकार से ये अयोध्या और ये भरत, ये दो वस्तु है श्री राम की सेवा में। ये भरत ये अयोध्या नामक वस्तु का स्वामी नहीं बन सकता।
एक वस्तु जैसे दूसरे वस्तु की स्वामी नहीं बन सकती, तो इस राज्य के, इस अयोध्या के राजा तो केवल राम ही है। तो वशिष्ठ ऋषि को ये भनक तो लग गई कि भरत के मन में, हृदय में, इवन सबकॉन्शियस माइंड में, अंतर मन में भी ये इच्छा नहीं है कि वो राजा का जो पद है उसका वो भोग करे, उसका वो सम्मान प्राप्त करे। तो इतना सब होने के पश्चात अपनी निर्दोषता प्रस्तुत करने के लिए वो माँ कौशल्या के पास जाते हैं। माँ कौशल्या, ये ये इस इस प्रसंग में बहुत सुंदर वर्णन आता है। अपनी निर्दोषता दिखाने के लिए माँ कौशल्या के समक्ष जब वो जाते हैं तो माँ कौशल्या से प्रार्थना करते तो आते ही माँ कौशल्या उन्हें अपने तीक्ष्ण शब्दों से उनका स्वागत करती है। हाँ भरत, आपकी इच्छा के अनुसार जो होना था वो तो हो गया ना, और एक बड़ी परीक्षा से भरत को गुजरना पड़ेगा। तो अपनी निर्दोषता साबित करने के लिए भरत जी माँ कौशल्या से कहते हैं, देखो माँ, मैं आपके सामने ये वचन लेता हूं कि अगर मैं किसी भी स्वरूप में मन, तन, भाव से अगर इस माँ कैकेयी के जो प्लान है उसमें अगर मैं शामिल हूं तो सारे प्रकार के जो पाप है ना वो मेरे सर पर आकर गिरे। तो अलग-अलग पापों का उन्होंने वर्णन किया है। तो उन्होंने चार प्रकार की कैटेगरी में उस पापों का वर्णन किया है कि कैसे अलग-अलग धर्म पालन करते हुए पाप होते हैं। तो उन्होंने राजा के द्वारा होने वाले पाप, जो शासक के द्वारा हो, किए जाने वाले पाप, उसका वर्णन किया। फिर धर्म के विरुद्ध किए जाने वाले कार्यों का वर्णन किया, उसे पाप किस प्रकार से पाप होते हैं धर्म के विरुद्ध। फिर समाज के प्रति होने वाले, पूरा समाज है उसके प्रति होने वाले, और गृहस्थ जीवन में किस प्रकार के पाप होते हैं, इनका वर्णन किया। तो एक एक करके मैं क्विकली हाँ, इनका वर्णन करूंगा ताकि ये थोड़े हमारे लिए काफी उपयोगी है। हम्म। आप चाहते हैं मैं इसका वर्णन करूं? हाँ, यस। और आवाज नहीं आ रही पीछे से। अच्छा अच्छा <laughs> नहीं तो बोलेंगे अरे अज्ञान में हो, रहने दो, हाँ क्यों बता रहे हो, <laughs> जो चल रहा है चलने दो। <laughs> तो शासक के द्वारा किस प्रकार के पाप कार्य होते हैं? तो भरत जी कहते हैं मुझे वो सारे पाप लग जाए, जैसे कि उन्होंने कहा कि अगर बिना सुरक्षा प्रदान किए अपने सिटीजन से अगर टैक्स कलेक्ट किया तो वो पाप है।
अगर शासक होकर मैं मेरी प्रजा को सुरक्षा प्रदान नहीं कर रहा हूं और केवल टैक्स ले रहा हूं तो वो पाप है, वो पाप मुझे लग जाए। युद्ध से अगर मैं पलायन किया, अगर किसी राजा ने युद्ध जो रक्षा प्रदान करता है अगर उससे पलायन किया तो उसका एक पाप होता है। पिता के प्रति द्रोह करना वो एक पाप, वो मुझे लग जाए। नौकरों से श्रम करवाना और उसका सही आमदनी नहीं देना, है ना, आजकल की कंपनियों में होता है ना, हा? सैलरी पांच हजार और काम पचास हजार का। हम्म? तो शासक अगर श्रम करवाता है किसी से और उसका आमदनी नहीं देता है तो वो भी पाप का भागीदारी होता है। तो ये शासक के द्वारा, उसमें और बड़ी लिस्ट है, मैं बोला ये थोड़ा सा शॉर्टकट कर देता। धर्म का पालन नहीं करना, धर्म के विरुद्ध होने वाले पाप। <clears throat> तो धर्म के विरुद्ध क्या क्या पाप होते हैं? वचना अनुसार दक्षिणा न देना, मतलब किसी प्रीस्ट को आपने बुलाया है, यज्ञ करवाया है और उसको दक्षिणा नहीं दी है ठीक से, वो एक पाप हो जाता है। भगवान को बिना अर्पण भोग खाना, वो एक धर्म के विरुद्ध पाप है, बिना भोग लगाए खाना। ये ये भरत जी कहते हैं माँ कौशल्या को कि इस पाप का मैं भागी हो जाऊंगा। और कहते हैं कि गुरु की अवज्ञा करना, गुरु के वचनों का पालन नहीं करना, ये एक पाप है। फिर कहते हैं संध्या काल में सोना, अगर कोई शाम में सो रहा है तो वो उसे पाप लगता है। <laughs> मीन्स उस वक्त संध्या काल में कोई सोता नहीं था। हम्म। और यांत्रिकता से शास्त्र अध्ययन करना, यांत्रिकता क्या बोलते, तो मैकेनिकली जस्ट पढ़ने का बोलकर पढ़ना है, हाँ चलो आज ये कथा करनी है तो पढ़ लो, ताड़ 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 ताड़, चलो खत्म, आज का टिक मार्क हो गया। ये धर्म के विरुद्ध होने वाले पाप हैं। और गुरु ने सिखाई हुई सूक्ष्म सूक्ष्म शिक्षाओं को अनदेखा करना। गुरु कई प्रकार की शिक्षाएं देते हैं, उसमें सूक्ष्म सूक्ष्म शिक्षाएं होती है हमारे लिए, तो ये धर्म के विरुद्ध है। सामाजिक स्तर पर होने वाले बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो यहां पर कहा गया है, भरत महाराज, भरत जी कहते हैं, जरूरतमंदों को, जो जरूरतमंद है उन्हें झूठी आशा देना, means you speak big give very little और नथिंग। हाँ, बात बड़ी और बात बड़ी और काम बहुत छोटा। <clears throat> आशा बहुत बड़ी देना, खुशियों की चाबी। हम्म, आप अगर ये प्रोडक्ट ले लोगे तो खुशियां आपका घर भर देगी, लेकिन वो प्रोडक्ट आने के बाद परेशानी बढ़ जाती है। हाँ? तो आशा बहुत बड़ी देती है। एडवर्टाइजमेंट इंडस्ट्री वही है।
दूसरा है किसी के घर संपत्ति को आग लगाना। तीसरा है पानी को प्रदूषित करना। ये सामाजिक पाप है। और आजकल की नदियां तो क्या किया गई है, प्रदूषित की गई है। प्यासे को निराश करना, सोती हुई गाय को लात मारना और अयोग्य व्यक्ति को उपहार देना, ये समाज के प्रति होने वाले पाप है। और गृहस्थ धर्म में क्या होने वाले पाप है उसका भी वो वर्णन करते हैं। तो क्विकली इसका मैं, व्यभिचार करना, अन्य स्त्री या पुरुष से संग करना, मित्र दोह करना, माता पिता की सेवा को टालना या उन्हें अब्यूज करना, ये एक पाप है। माता पिता की सेवा को किसी न किसी प्रकार से टालना। वो कहते हैं गुप्त बातों को उजागर करना, किसी की गुप्त बातें हैं, है ना, सीक्रेट्स, पता है आपको, पता है ऐसे ऐसे हुआ है, means we we take interest in that. और <clears throat> सुस्वादु व्यंजन, अच्छे पकवानों का अकेले ही हाँ एंजॉय करना। आज अगर अच्छी डिश बनी है तो मेरे लिए ही, हुँ? किसी को नहीं बांटना। ये एक वो ऐसे बहुत अच्छी उन्होंने, और आश्रित जनों का त्याग करना। <clears throat> तो इतना कहने के बाद माँ कौशल्या का हृदय पिघल जाता है कि सही में। और इसी प्रकार से फिर अपनी निर्दोषता का वो आ, निरूपण करते जाते हैं, यहाँ तक कि जब वो सबको ले जाते हैं, हाँ, महाराज गुहा भी भरत महाराज पर संशय करते हैं। तो भरत महाराज के जीवन में कई लोगों ने उन्हें गलत समझा, लेकिन हर समय वो ये नहीं सोचा कि क्यों मैं इतना परेशान हो रहा हूं। समझे तो समझे। हम्म, हर एक व्यक्ति को उन्होंने अपनी निर्दोषता का सबूत परिण सबको समर्पित किया। महाराज गुहा, वशिष्ठ, भारद्वाज, भारद्वाज मुनि, उन्होंने भी उन्हें, भरत क्या तुम राम को मारने आए हो? और यहां तक कि लक्ष्मण स्वयं भरत जी को समझते कि हाँ अभी यहां पर वनवास में भी राम को मारने आया है, अरे मैं अकेला ही उससे लड़ लूंगा। भरत समझता क्या है अपने आप को।
तो इतनी सारी कठिनाइयों से इतने सारे व्यक्तियों को अपनी निर्दोषता समा अ, अ, समझाने के लिए भरत जी ने कोई है ना he did not leave any stone unturned तो किसी भी प्रकार की उसने उन्होंने कमी नहीं रखी। तो ये है भरत महाराज का भरत जी का एक कैरेक्टर बहुत ही करुणामयी बहुत ही हमारे लिए आदर्श कि भगवान की सेवा जब करनी है या भगवान की सेवा में हमें अगर संलग्न होना है तो ऐसे नहीं कि केवल आनंद ही आनंद है। उस सेवा में बहुत त्याग है, लेकिन उस त्याग में इतना अभूतपूर्व आनंद है, वो हमें भरत जी के द्वारा देखने को मिलता है। तो इसीलिए इस रामायण की कथा में एक भरत महाराज का, है ना, बहुत विस्तार से इसका हम चर्चा कर सकते थे, लेकिन समय हो रहा है हम्म, प्रसाद आप सबका वेट कर रहा है हम्म, लेकिन हमें ये बहुत जरूरी और महत्वपूर्ण शिक्षा हमें ले जानी है कि भगवान की सेवा में चाहे कितनी भी कठिनाइयां क्यों ना आए, लेकिन जो उसका अंत है, क्योंकि सब व्यक्तियों ने उन्हें गलत समझा, लेकिन एक व्यक्ति ने कभी उन्हें गलत नहीं समझा, और वो है भगवान श्री राम। तो इस संसार में हमें चाहे कोई भी कितना भी अगर गलत समझे, हम्म, भगवान आपकी हृदय की बात को जानते हैं। तो हमें भगवान और उनके भक्तों पर हमेशा भरोसा रखना चाहिए। तो ये है एक रामायण का एक छोटा सा प्रसंग जो हमें बहुत कुछ सिखा जाता है। तो हमें विकृति की तरफ न जाते हुए जो आज का संस्कार, आज का समाज जा रहा है, हमें प्रकृति से संस्कृति की ओर जाना है। ये हमें रामायण सिखाता है। और इसीलिए हमारे भारतवर्ष में एक्चुअली ये रामायण और महाभारत जैसे ग्रंथों के कारण जो संस्कृति बनी हुई है वो इन्हीं ग्रंथों के कारण बनी हुई है। आज भी कहीं ना कहीं वो त्याग की भावना हमें देखने को मिलती है, आज भी कहीं ना कहीं वो प्रेम देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि ये संस्कृति, ये संस्कार किसी न सटल रूप से, बहुत ही सूक्ष्म रूप से हमें सबको दिए गए।
तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम्म, आज की कथा को यहाँ पर हम विराम देंगे। आपने बहुत ही पेशेंस से आपने इस कथा को श्रवण किया और आपने हमारा साथ दिया, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद। श्री रामायण की जय, भगवान श्री राम की, सीताराम लक्ष्मण हनुमान की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।